अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, आज हम पोएम कर रहे हैं Wind on the Hill. Wind कहते हैं हवा को, ऑन पर, द हिल पहाड़ी के ऊपर हवा। No one can tell me, no का मानी होता है नहीं, वन एक, कैन सकता, टेल बताना, मी मुझे, यानी कोई मुझे बता नहीं सकता। नो बडी नोज कोई नहीं जानता, नो बडी मानी होते हैं कोई नहीं, नोज जानता। Where the winds comes from, where कहाँ, हवाएं आती हैं से, यानी हवाएं कहाँ से आती हैं। वेयर द विंड गोज, कहाँ, वेयर का मानी कहाँ, विंड्स हवाएं और गोज जाती हैं, यानी हवाएं कहाँ जाती हैं। इस स्टांजा में हमें जो है ना वो शायर ने बताया है कि the wind represent freedom of thought, कि हम अपनी सोच आज़ादी से हम सोच सकते हैं। तो हवा जो है जिस तरह से चलती है इसको देख के हमारे जहन में ख्याल आते हैं। एक बच्चे के जहन में जिस तरह ख्याल आता है इस तरह बड़ों के जहन में भी ख्याल आने चाहिए कि ये जो हमारे गिर्द हो रहा है वो कैसे हो रहा है, ये चीज़ें कैसे काम करती हैं। It is flying from somewhere, it का मानी होता है ये, इज है, फ्लाइंग उड़ना, फ्रॉम से, समवेयर कहीं से, यानी ये कहीं से तो उड़ रही है। As fast as it can, as जैसा, तेज ये सकती है, यानी ये जो पतंग है ये तेजी से उड़ रही है जितना ये उड़ सकती है। I could not keep with it, I मैं, could not नहीं कर सकता, जारी रखना, कीप अप, विद के साथ, इट ये, यानी मैं इसके साथ जारी नहीं रख सकता, ये इतनी तेजी से उड़ रही है। नॉट इफ आई रैन, नहीं अगर मैं दौड़, आई रैन दौड़ना, अगर मैं दौड़ूं भी तो इसके साथ जारी नहीं रख सकता। तो इसका मतलब है कि जिस तरह एक पतंग उड़ती है, शायर का कहने का मतलब है keep hopes high like a kite, हमें कैसे भी हालात हों हमें पुर उम्मीद रहना चाहिए, अपनी उम्मीदें बहुत अच्छी रखनी चाहिए। But if I stopped holding, but कहते हैं लेकिन को, इफ अगर, आई मैं, स्टॉप्ड रोक देना, होल्डिंग पकड़ने का अमल। The string of my kite, string कहते हैं डोर को, माई मेरा और काइट पतंग को। It would blow with the wind, वुड करेगा ब्लो फूंकना, यानी जिस तरह हम फूंक मारते हैं तो वो चीज़ उड़ जाती है, इसी तरह मेरी पतंग हवा के साथ उड़ जाएगी। For a day and night, और एक दिन और एक रात के लिए। फॉलो योर होप्स, तो हमें अपनी उम्मीदों को छोड़ना नहीं चाहिए, बल्कि अपनी उम्मीदों जो हम अपना सोच समझ के जो अपना लाहे अमल तय करते हैं उसको हमें फॉलो करना चाहिए। And then when I found it, then कहते हैं एंड है और, देन तब, व्हेन जब, फाउंड पाना, and then when I found it जब मैंने उससे पाया, वेयर एवर इट ब्लू जहाँ कहीं भी वो जा चुकी थी, I should know that the wind, मैं जान सकता हूँ कि हवा had been going there too, कि पतंग के साथ हवा भी जा रही है। So then I could tell them where the wind goes, so मैं उनको बता सकता हूँ कि हवा कहाँ जाती है, but where the wind comes from, लेकिन हवा कहाँ से आती है, नो बडी नोज, कोई नहीं जानता। अगर हम देखें तो हमने इस पोएम से क्या सीखा? Personification, giving non living things human attributes. आप देखें कि शायर ने हवा को एक जिंदा चीज की सूरत में हमारे सामने पेश किया है। We can not see the wind, हम हवा को देख नहीं सकते, but know it is there, लेकिन हम जानते हैं कि वो यहाँ पे मौजूद है। और how does the poem describes this, तो जो नज़म है उसमें पतंग के उड़ने से हमें पता चलता है कि हवा कहाँ जा रही है। Rhyme, what is the rhyming pattern of the wind on the hill. आप गौर से पढ़ें तो राइम, राइम कहते हैं तरन्नुम को। एक जो ये पोएम है इसमें राइम अल्फाज की एंडिंग जो है वो एक दूसरे से मिलती जुलती है। Weather, what is wind, wind क्या है, हाउ इज इट मेड, वो कैसे बनती है, how can we tell where it is, और हम बता सकते हैं कि वो कहाँ है। तो ये सारा इसी पे मौसम तब्दील होता है। What instruments do we use to measure wind, हम कौन से आलात का इस्तेमाल करते हैं कि जिससे हम आ, हवा को हवा के दबाव की पैमाइश कर सकते हैं। What do we have to be careful of on windy days, और जब हवा बहुत तेज़ चलती है तो हमें किस चीज़ के लिए एहतियात करनी चाहिए। ये वो सवाल हैं जो आपने खुद से ढूंढने हैं। मैं आपको इसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दे दूंगी जिसमें पहले से बनी हुई वीडियो है, आप वो वॉच कर सकते हैं कि हवा कैसे बनती है और राइमिंग किसको कहते हैं।
Sculpture, create a wind mobile out of recycling materials. ये आपके लिए एक काम है कि आप एक विंड मोबाइल बनाएं रिसाइकल मटेरियल के लिए प्लास्टिक से, जिसको जब हवा चल रही हो तो आपको पता चले कि हवा की सिमत क्या है, उसकी डायरेक्शन क्या है। प्यारे बच्चों, इसी तरह हमारे पास सोचने की आज़ादी है, हमें सोचना चाहिए हम कहाँ से आए हैं, कहाँ हमने जाना है, हमारी मंजिल क्या है। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम कुरान मजीद को तर्जुमे से पढ़ें। आपको Urdu पढ़नी आती है, कुरान मजीद तर्जुमे वाला ख़रीदें और कम अज़ कम रोज़ की तीन आयात कुरान पढ़ने के लिए पढ़ें तो आपको इंशाल्लाह दो साल के अंदर आप पूरा कुरान मजीद तर्जुमे से पढ़ लेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसको like करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।